हेलो एब्रेवन वल्कम वैक टू दे चैनल कॉमर्स की दुनिया गाइज आज की इस वीडियो में गुडबिल की कैल्पिलेशन के लिए एक और न्यू मैथर आप सभी के साथ शेयर करने वारा हूं तो आप सभी से इतना ही कहूंगा कि पिछले जो मैथर्स हैं आपने अगर सी चीक लिए होंगे तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको मैथर कैसे लगे और अगर आपने वह मैथर सब्सक्राइब तक नहीं सीखे हैं या वीडियो ही नहीं देखी हैं तो आप से बस इतना कहूंगा कि अपना बेस पत्ता करने के लिए कुन समय दर आज आपके साथ शेयर दगने वाला हुमें तो चलिए आज हम बात कर रहे हैं सात्यों के कैलकुलेशन ओफ गुडविल कैलकुलेशन ओफ गुडविल कि अगा ऑन दीवेसिव अनुटी मैंसर्ड एनुटी एनिकी जो बार सीगी होती है कि अनुटी ओप सूपर प्रॉफिट मैंज़ड ओके गाइस यह अपना होगा टॉपिक हिंदी में आप इसका टॉपिक को जान लीजिए क्या है इसका टॉपिक का नाम तो साथ यह आज की इस वीडियो में हम जो बात करेंगे अधिलाव की बार सीगी पद्धती तो साथ यह वैसे तो आपको मैं मता दूँ हर वीडियो एक दूसर से इंटर लिंक अब है और इस वीडियो में आपको एक तर्म पिछले ही वीडियो में हमने डिस्क्राइब करते वे नजर आयोंगे तो यहां पर बात की जा रही है शूपर प्रोफिट शीज तो साथ यह आपने पिछले वीडियो में शूपर प्रोफिट कैसे कैल्पूलेट किया है वह जान लिया होगा वर अकर आपने शूपर प्रोफिट को अभी तक नहीं सीखा है तो हम इस टैब लिख दे रहे हैं और माइनस प्रिट देन statute आप क्या नोर्मल क्या च्वाइब पताई साथ वही हैं नॉर्मल क्या क्रभिअ करने करने के लिए आप आपको स्प्रियत कियो है एए है घृईनले नॉर्मल इअसकेय आपने मैस्ट किया है मै कि मैटिक्ञारिज आरक्मले क्त कैले हैं जो भी आपको rate दी जाएगी question में और appointment में आपको लिख देना है hundred ओके साथ यो इससे आपका normal profitable के आ जाएगा लेकिन अब हम बात कर रहे हैं नहीं अब नहीं बात क्या है यहाँ पर अब यह आया है साथ हो यह क्या है साथ हो अब यह कैसे पता चलेगी इसको पता लगाने के लिए आपको एक टेबल में मिल सकती है लेकिन इसका calculation करने का एक formula है वो formula क्या है वो मैं आपके सामने लिख दे रहा हूँ क्योंकि आपको टालिका यानिकि जो टेबल है उसके इसाब से देना बहुत ही possible नहीं हुआ क्योंकि टेबल तो बहुत लंबी चोड़ी होती है और टेबल आपको question paper में मिलेगी भी नहीं बट आप annuity calculate कर सकते हैं या फिर question में आपको annuity की value दी जाएगी यानिकी एक रुपे की value ज़रूर दी जाएगी ठीक है थात्यों मैं आपको यहाँ पर annuity की calculation का formula लिख देता हूं annuity निकालने का formula होता है 1-100 upon 100 plus r 1-100 upon 100 plus r यानिकी rate of return जो मिलेगी आपको और upon में r upon 100 यह सात्यों इसका formula होता है ठीक है सात्यों या तो question में आपको annuity दी जाएगी या फिर question में annuity अगर नहीं देते हैं तो आपको क्या करना होगा इस तरह से calculate करने होगी और यानिकी जो rate होती है जो return की rate है normal rate है उसके हिसाब से आपको calculate कर लेना है ठीक है साथ यह एक्जाम्पल के दूप अभी आगे मैं एक बाब बताऊंगा उससे पहले क्या बताना है if दो condition लेंगी यदि if annuity annuity is greater than 1 अगर ann annuity आपकी 1 आती है greater than 1 अगर आपकी annuity एक रुपे से जा रहा आती है तब आप multiply करेंगे super profit से goodwill की calculation करने के लिए आपको multiply करते नहीं है लिए goodwill request to हो जाएगा आपका super profit multiply annuity value जो annuity की value आई है या annuity की value जो given है वो आपको multiply करते नहीं है मैं बार बार बता रहा हूं यदि annuity एक रुपे से जादा है तब गुणा करेंगे और अगर एक रुपे से कम उसकी value आती है यहां पर लिखेता हूं if point number two if annuity is less than one rupees less than one तब क्या करेंगे goodwill लिक आउनने के लिए मिरभाई मिरसाथ यो क्या करेंगे super profit को आप divide कर देंगे annuity की value से divided by annuity ओक के साथ यो इतना समझे आगे बढ़ते हैं बहुती सरल भासा में आपको समझाया गया है आप इतना देखिए और बताइए कि आपको समझ में आया है यह नहीं आया और मैं यहां पर थोड़ा camera भी चेक कर रहा हूं कि जिससे आपको सब चीजे अच्छे से समझ में जाये तो अब तक हमने बात कर लिए कि सूपर प्रोफिट कैसे कैलकूलेट करते हैं नॉर्मल प्रोफिट कैसे कैलकूलेट किया जाता है एंड्यूटी की वैल्यू निकाल ले कल्या फॉर्मूला है वह आपने बोर्ट पर देखी रहे हैं 1-100Oud1 प्लश आपोन आर अपन अ इससे आप annuity की value calculate कर सकते हैं और आपको calculate कप करनी है यदि आपको question में value नहीं दी जाती है और आपको question में annuity की value दी गई है तो आपको दो चीजे धिहान में रखनी है कि अगर annuity की value एक रुपे से जादा है यानि कि annuity 1 से जादा आती है तब आपको multiply करनी पड़ेगी और calculation कर सकते हैं on the basis of annuity of super profit यानि की super profit के बारसी की पतेती को आपने यहां पर theoretical way में समझ लिया है साथियू आप से मैं यहीं कहूंगा कि आपको मैं एक example के थरो भी समझा दूँगा अभी इसी question के अंतर मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप annuity से जो है गुड़ीव पर आप एक question देख लीजिए वड़ा बट सो माइ फ्रेंड्स आपने बोट पर एक question को देख लिया होगा और आप देखिए क्या कह रहा है question कि एक फर्म की बिन्योजित पूंजी बिन्योजित पूंजी क्या होती है capital employed साथियो या capital invested साथ हो capital employed या फिर आप इसको capital invest भी कह सक है okay guys विन्योजित पूंजी देड़ लाग रुपिया है समान्य लाग की ज़र यानि की जो normal rate of return है वो 10% है एक रुपे का तीन वर्स का 10% बारसी इदर से ब्रत्वाय मूर लिया यानि कि एक रुपे की value दी गये तीन साल में 2.48685 है यानि कि यह जो है आपकी annuity given है साथियो तीन वर्सों का ओसर लाव average profit है सत्रह जार रुपिया बारसी की जिसे ख्याती का मुल्यांतन करना है आपको तो साथियो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा और प्रोफिट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा मैं सोट फूम में लिए रहा ह नॉर्मल प्रोफिट माइन करते हैं Think घंब और फिल गफिर डिवन नहीं है तो चोन्प्रोफिट आपको क्या करना है क्या करना है ,क करना है नन्रमल प्रोफिट निकालने का FORMULA भ्ळा आपका capital employed है आप इस पर इंप्रोइड कर लेंगे आपका देज लाग रुपिया रेट अपने हंड्रेड आई जिरो से जीरो प्रोज या आपका पंदरह हजार अब आप निगाल लेंगे साथ्योग सूपर प्रोफिट निगालने के लिए आपको क्या कर रहा है अब आपको क्या करने के लिए क्या करते हैं यह देख लेते हैं कि रुपीज वन से जादा है या कम है तो आप क्या करेंगे मंटिबलाई करेंगे सूपर प्रोफिट की टूटाव मंटिबलाई तू पांट फोरेट 685 पॉइंट हन आ सकते हैं आप रिमूब करने के लिए पॉइंट के बाद के जो डिजिट है उनको दे लिए एक टू थ्री फाइव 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 पॉइंट रिमूब हो गया त्री डिजिट से त्री जिलो कट गए हैं यहाँ पर और आपको क्या करना मैं एसी मुटिप 4 और आपका कितने जीरो रहे हैं आप दो जीरो इस जीरो से जीरो कटिया आपके मेरा ही कैल्कुलेशन करके गुडविल आ गई आपकी गाइज तो आपने इस तरह से क्या किया हैं साथ यूँ इस तरह से आपने गुडविल निकालनी सीख लिए थ्रो एनुटि आपको यह टॉपिक अच्छा लगों आपके द्वारा जो भी फीट्वेस हमें दी जाएंगी जो भी सेशन हमें दीए जाएंगे वह घली वीडियो में हम अप्लाइ करते हैं नजर आएंगे बने रहे हैं माई चैनल में साथ हो देखते हैं कॉमर्सिव दूने थाइकू सो म